तो आज जो अपन कवर करेंगे वो हम सप्लीमेंट्स कवर करेंगे आपके जून अटेम्ब की बात करें हैं जून कि तूधाउजन ट्वेंटी फो कि सब्जेक्ट है मारा सी एम एसल अब जो सप्लीमेंट्स में जो पोशन आया है वो बहुत जादा नहीं आया है कम ही आया है यह कुछ चाप्टर्स के लिस्दे रखी है जैसे हो गया हमारा सेक्रा देंसेभी हो गया सबसे ज्यादा जो मेजाओटी चेंजे वो बाइबैक में है और जो बाइबैक वाले जो मेरे स्टूडेंट्स जुन्होंने हमारी क्लासे दे रखी है तो उसमें यह सारी चीजे ओल्लेडी कवर हैं तो क्लास में ही कवर हो चुकी है सारी अमेर्मेंट्स वाली चीजे तो आपको अलक्सस में देखने की ज़र एतनी लेकिन क्योंकि इसमें दे रखा है तो एक बार शॉट में यह भी बता दूगे तो मेरे जो स्टूडेंट्स दे रख रहे हैं तो उससे टेंशन होने लेने की ज़र एतनी वो अल्रडी इसमे निचे में आपके चाप्टर में जो एड़न किया गया है आपके और इसमें क्या गया देभिक लिशुबंट्स के टीति शॉवल्डिजौन्स को ए तोঅ कुछ गया तो अटो स्टि गमेंटी थो क्रम अगें पार्ली संक्रींस स्टेओ ए तो उटस्टेंस to पढ़ते हारे हैं लेकिन रेफिरेंशन देने के पीछे लॉजिक यह है कि वो रूल नंबर 19A में यह चीज आपको बताना चाहते हैं कि सेंटर गवर्मेंट एक्जेम्ट सरकार एक्जेम्ट कर सकती है लिस्टेड एंटिटी को जिन लिस्टेड एंटिटी में सेंटर गवर्म उनको बतानी थी इसलिए उन्होंने गवर्मेंट कंपनी की डेफिनेशन तो बस इस चैप्टर में यही आड़न में बाकी कुछ भी चीज आड़न नहीं होगी है चलिया चलिया नेक्स चलते हैं अपना सेवी चैप्टर के तरफ लेसन पो यह आपको बता रहा है रिड्रेस इंट्रड़क्शन में दे रहा है क्योंकि हम जाते हैं कि इन्वेस्टर का जो सॉलुइशन है रिजल्वीशन है वह बहुत जल्दी से जल्दी मिले इसलिए इन्होंने कुछ एक्स्रा चीज़े अड़न किये और तो पाइलेट मोड में सारी चीज़े चल सके और तो रूट यह देजिनेटेट बॉड़ी की पुरिवरी लिस्ट दे रहा है देजिनेटेट बॉड़ी ऐस पर सरकुलर कौन-कौन है इन्होंने वह लिस्टेट कंपनी हो गया मर्चंट बैंकर हो गया बैंकर टीशू, रिल स्टेट, इंवस्मेंट रीट, देन मुनसीपल देट, देन कि देजिनेटीए, डेटिध के परिएस की लिस्ट है डेसिटेटीट बॉड़ी की जिस्पोंसविलिटी रिस्पोंसब्लीटीटी है इस डेसिंग्रेट बॉड़ी के जो अमने लिस्ट पढ़ी के? सुडिक रिस्पोंसबिलीटी है और फॉनिटकर है, हैंडल करेगा सारा क taking non enforcement action जैसे कि वह आपको advise करेगा देन आपको cautious letter देगा चिक तो यह सारी चीज़े लिए जाएंगे अब आजो यहां इन्होंने प्रॉपर पॉल रहे हैं अभी तक हमने जननल चीज़े पढ़े जननल चीज में क्या पढ़ा कि हम चाहते की चीज़े और बेटर हो जाए जल्द of the complaint handling आजो all the entities जित्ती भी जो complaint होगी score के थ्रू आने का resolve हो जाने चाहिए 21 days from the complaint receive आज complaint receive एकिस दिन के अंदर resolve हो जाने चाहिए वो यह क्या रहे रिजॉल नहीं तो कम से कम उसका reply action आना चाहिए ATR what do you mean by ATR action taken report आ जाने चाहिए मतलब complaint डाली तो वहां से कुछ न कुछ reply आ चाहिए ठीक है complaint law जौन दी score against any entity shall be automatically forward to the concerned entity इन्होंना का कि भाई आप score में डालो score जो person को देना अटोमेटिकली वहां चला जाएगा अप्लोड हो जाएगा ATR कितने दिन के अंदर 21 days के अंदर complaint against जो भी entity simultaneously forward कर दी जाएगी score के थूँ ठीक है designated body के पास designated body ensure करे कि वह किस दिन के अंदर हो जाए ATR आ जाने चाहिए action taken report इसमें आ जाने चाहिए designated body को monitor भी करना है सारी ATR को improve the quality of their addressal तो यह इनका काम है से भी पहले ले में concurrently monitor यह भी पहले ले देखेगा अब एक first review का concept आ है first review or second review, first review second review क्या है अगर complainant satisfied है तो कोई tension ही नहीं है कि हाँ complain हमें हमें जन्वें लगे complaint अगर जिन्वें नहीं लग रही है तो first review देखने का concept अगर first के बाद भी हमें कुछ लग रहा है मैं तो तुभी second review भी है तो first however if complainant is not satisfied the complaint में request for the review क्या है का फिर से review कर लो फिर से देख लो चीक है within the 15 days जब भी ATR आ है वहां से पंदा दिन के अंदर in case complainant request for the review और entity is not submitted ATR within 21 अगर complainant request करता है review का और या फिर ATR नहीं आता है 21 days के अंदर तो designated body first review वाला complaint को अपने तरीके से देख लिए designated body में से clarification entity से कि भाई आपने क्यों नहीं दिया ठीक है तो दस दिन के अंदर आपको उसका reply देना है चल कह रहा है वापस हम क्या बढ़ रहे हैं सेपी में कुछ नए चेंज किया है नए चेंज में उन्होंने साफ़ता बोलकर रखा है कि हम speedy disposal चाहते हैं time कम time पे जिल्दी problem solve करना चाहते हैं तो इसलिए हमने designated body बनाएगी है फिर 21 दिन के अंदर matter automatically वहाँ जाएगा उसमें ATR आ जानी चाहिए first review हो जाना चाहिए same second review की बात रहे है complainant second review की तरफ जाएगा पंदर दिन के अंदर from the चाहिए take review अब सेभी के पास सला जाएगा वो यह देखेगा second review complaint फिर सेभी या फिर designated body जो भी वाटेवर में सी clarification उस entity से पुछेंगे तुमने ATR क्यों नहीं दिया second review जो complaint है result dispersed जल्दी जल्दी होगा जैसा साइभी बोलेगी तो इन छॉट first review का ना आए concept है second review का action for failure to redress the investor complaint by the listed company साफसा बोला कि अगर investor की problem को ठीक नहीं किया जाएगा तो क्या action लिया जाएगा obviously fine लिया जाएगा fine लगाया जाएगा thousand per day per complaint on the listed company for the violation issue किया जाएगा notice about the levy of the fine direction दिया जाएगा 15 days में listed company fail to reduce grievance the date of search notice तो साफसा बोल दिया है notice के तुरू बोला जाएगा in case listed company fail to comply force and require में तो जो हमारा dhc है designated stock exchange है shell तुरंद immediate depository उसको बोलेगा कि इनके जो भी entire holding उसको freeze कर दो in case listed company fail to pay fine and all तो dhc जो in initiate करेगा other action जो ठीक लगया अब जो भी procedure action हमने पड़ा अब यह सारी के सारी जो लगेगी वो categories of the complaint यह नीचे दे रखी ना यह पूरी list दे रखी है कि non-updation address address or signature किसके correction यह बोनस का non-receipt dividend कर नहीं हुआ duplicate set वी यह सब list है यह जो list है यह कुछ matters कि इनके लिए action लिया जाएगा जो भी हमने उपर पड़ा चले अब यहां पर कुछ जर्रल जर्रल बात यह जर्रल बात यह जर्रल प्रोविशन की बात यह investor सबसे पहले कहां जाएगा उस entity को ही अप्रोच करेगा ठीक है इनन्स easy speedy accuracy हूँ इसलिए आपको जब भी आपके साथ दिखकती वहां से एक साल के अंदर-अंदर complain करवा लीजए complainant approach करेगा entity को complainant not satisfied with the reply तो आ सकता है यह पर if any complaint file score beyond the limitation period सभी में reject सभी कर सकता है कर सकता है एक साल के अंदर आप नहीं आते हो कुछ टाइप of complaints है जो score में handle नहीं की जा सकती यह चीज़े हमने कुछ obviously पढ़िए complainant against the unlisted deal listing company की बाते कर रहे आप यह सारी चीज़े यह सारी चीज़े score में नहीं की जाएगी क्या-क्या को में pending case other regulatory body का case है जैसे RBI का है complain IBC में जा गई है तो यहां क्यों आएगा complain ROC ने उस company को भाई struck off कर चुका है हटा चुकी है liquidate हो चुकी है company then market in short दूसरी दूसरी जगह पर अगर इनका यह सब को चल रहे तो यहां पर नहीं आएगा SEBI first review case देख रही है complain not being dissatisfied given reason satisfied score only platform देता है जिसमें investors की problem को solve किया जाता है in case the investor raise issue एटुरी ने थर्ड पाटी का जो भी है question of law या fact होगा तो score देखेगा कुल मिला कर overall अगर मैं समब बोलूं तो हम score platform अच्छे से समझ चुके कुछ चीजह यहां पर repetitive ही है कि किन-किन पर applicable नहीं है कौन से मैटर्स कही और चल रहे तो यहां पर नहीं जाएंगे तो यहां पर कुल मिला के बताए और जो नया है वो फर्स्स और सेकेंड रूवियू है ठीक है एक और पॉइंटर इंवेस्टर के न अप्रोजी ऑनलाइन डिस्प्यूट रिजूलूशन मेकानिजम इसिविल कौलिफाइड स्टॉक ब्रोकर देख रहा है और एक है फॉर्ण पोर्फोलियू तो यह दो चीज एड़न विया जो आपकी बुक में हाना आपको और अच्छे से रीड कर लिनी चाहिए तो कौलिफाइड स्टॉक ब्रोकर ओविसली यह भी सेभी के पास अपने आपको जाएगा यह सारे फाक्टर से यह फॉलिंग पैरामितर से जिसे हम बोलेंगे कॉलिफाइड स्टॉक ब्रोकर है एंड अप दीडे मार्जिन अब्लीगेशन क्या है कंपाइं स्कोर क्या गर्वें से रडर्सल कैस का ठीक है इस ब्रोकर डेजिगनेटेट कॉलिफाइड तब स्टॉक ब्रोकर कॉन जो यह सारे पैरामितर में आ जाएगा वो चिक फिर फॉरंड पॉर्फोलियो इंवेस्टर बताये फॉरंड पॉर्फोलियो इंवेस्टर को क्या करना पड़ेगा सेटिफेकेट लेना पड़ेगा फॉरंड पॉर्फोलियो इंवेस्टर का चिक किसे depository participants है, तो यहाँ पर यह दे रखा है, फिर उनका obligation responsibilities की क्या है, following, amend हुई है, क्या, foreign portfolio investor as soon as possible but not later than the seven working days, ज्यादा late नहीं होना चाहिए, चीक है, seven working days, inform करेगा board and designated depository को writing में, कि भाही मैं यह करना चाहतू, as soon as possible not later than seven working days, inform the board or designated writing if there is any material change, उपर नॉर्मल बोला था, यह material change में बोल रहा है, as soon as possible, साथ दिन के अंदर, अगर in case कोई भी penalty, कोई भी litigation, यह सारी चीज़े, ensure the accurate details regarding investor group maintained with the designated depository participant, तो foreign portfolio के जो general obligations है, वो थोड़ी सी change करें है, यहाँ पे वो यह ही कह रहे है, stock worker की बाहत हो रही है, जहां regulation 10-A, percent required to obtain certificate, registration obviously SEBI से, check, चली, फिर foreign portfolio investor, जो भी हमने पड़ा, तो foreign portfolio जो investor fulfill करेंगा criteria, जो SEBI time to time देगा, information document यह कुछ नहीं पर यह general बात है, तो in short, इस chapter के अगर मैं बात करो, तो इस chapter में important किया, qualified institutional stock broker और foreign portfolio investor, इसमें थोड़ा सा obligation change किया, फौरण में, वो qualified के कुछ skills दे रहा है, factors दे रहा है, that's it. चली, अब जो हमारा chapter है, ICDR की बाहत हो रही, अब इस ICDR में क्या बुल रखा है, दो चीज़े, employee-based benefit, जो 2014 है, तो यह आपको पता है, हमने अलग से chapter पड़ा, यह खतम हो चुका है, है, इसका replacement 2021 आचुका है, तो इन्होंने का इस पूरे chapter में, जहाँ जहाँ हमें, वो 14 employee, share-based employee benefit लिखा है, उसकी जगा 2021 लेना है, फिर उन्होंने लिखा कि regulation 40 or 136 related to underwriting है, in case of IP or FPA, irrespective have been replaced, यह replaced हो चुका है, अब देखो, इन्होंने का bonus में आपने यह चीज़ add-on कर दिया, मतलब यह अलग से insert होया, receive approval from the stock exchange for listing and trading all the security, excluding the option granted to this option, and convertible security, issue by the issue prior to the issue of the bonus share, bonus share issue करने से पहले इन्होंने का आपको approval लेनी पड़ेगी, किसे approval लेनी पड़ेगी, stock exchange से लेनी पड़ेगी, excluding, इन्होंने का भाई, यह सब वाल change insert करें, bonus issue shall be made only demand form, तो यह जनल जनल बात है, इस्चीज़ लिस्टिंग ऑफ NCS, non-convertible security, अब यहां पर green debt securities की बात हो रहे है, तो green debt security means, वो debt securities, जिसका fund जो भी है, subject to green चीज़ों में लगेंगे, environment में लगेगा, अब यहां पर पूरी following categories दे रखी है, जिसमें cover होगा, renewable, sustainable energy, clean transportation, climate change, adaption, energy, sustain, land, biodiversity conversation, pollution prevention control, circle economy, blue bond, यह सारी जो yellow, यह सारी चीज़े, definition, तो definition अल्रडी हम पढ़ चुके है, चेक, चले, यह भी पूरी की पूरी हां पर list, अब regulation 15 बोलता है, right to recall and redeem the priority to the maturity, जो 6-7 have been substitute in the following, issue sent करेगा, notice regarding recall and redemption, हम इसको recall and redeem कर सकते है, prior to maturity, maturity होने से पहले, to the all eligible shareholders से मांगेंगे, officer security, dementia trustee, 21 days before the date from the search right is accessible, notice to be eligible holder, falling manner, क्या, soft copy के थूरू, या फिर हट copy, issue shell, similar to the provider copy, कुछ नहीं, आप इसको recall दोबारा बंगा सकते है, physical और electronic दोने फॉर्म में बंगा सकते है, फिर regulation 3, 33 यह क्या बोलता है, insert करता है, public issue या फिर लिस्टिंग को लेकर यह बोलता है, अब यहां पर कुछ detailing दे रखिए, कि public issue जो debt security, convertible है, shell be kept open, कितने, 3 days to 10 days, revision करना है, yes, price band है, revise कर सकते हो, लेकिन उन्हें बोला कि, maximum period जो आपका है, extend वो 3 दिन होगा, वो 3 दिन भी 10 दिन के अंदर यह बाक्सम आपका जो है, वो भी नहीं होना चाहिए, 10 दिन को क्रॉस नहीं होना चाहिए, in case force में जारो, force में जारो क्या होता है, banking strike, कुछ ऐसी चीज़ हो, जो आपके control में नहीं है, the issue में for the reason record, यह सारी reason record कर सकते है, not exceedingly maximum, maximum कौन सा है, 10 days, वापस, हम पढ़ रहे हैं, कितना time लेगा, 3 दिन से 10 दिन, revise करना है, तो 3 दिन और extra कर सकते हैं, लेकिन कभी भी वो 3 दिन भी 10 दिन के अंदर cover हो जाने चाहिए, जाए, जाए, next, जाए, अब यहां पे उन्होंने कम्प करेकिए, कि क रें, उसको सीने में है, फिल कि कमिर अ कpected matter, को सीने में इड़ने कर देना है, क्पर के अंप कर सकते हैं, इस सारे के सारे काफिषर, परसेनल, वाडि प मेंबल जिसमें हमने क्या बूल दियर्ग्टर शे Seer Belt में जो companies act के तो उनुनुन यहाँ पे हम इंसर्ट करदें यहाँ पर आपि इंसर्ट कर रहे हैं आस इता बला साइब सब्सक्राइब इसक्राइब लिटल 1940ि लिटल एंडरिंडमेशन सो क में फोनीमेसं एंडेन गॉमेसं दोक्मेसंस की awakened की इंफोर्मेशन डॉकमेंट किया language शेक्टूर्व JAKE क्या शेड्ल में चेच्यॉर ने कर सकता है का loops s वकुछ धेंदेभां अग्धें आप हैनाch यह अपने यहां यह साडी Record ます kita के आज़ें, Listing Obligation Disclosure Requirement, Listing Obligation Disclosure Requirement, यहां क्या बताया आपको, यहां इन्होंने बोल रखा है कि नोटिफिकेशन आया था आपका December 2022 का यह अड़न कर रखा है, SEBI में, इंसर्ट किया उन्होंने, SEBI में after due concentration of the interest of the investor, SEBI को हमेशा investor के interest का ध्यान राखना है, and the security market का, और उसके development का, और relax कर सकते है, strict enforcement of any requirement, मतलब, होता क्या है कि हम बहुत सारे rules regulation दे रहे हैं, लेकिन कहीं अगर ऐसा लगता है, तो आपको relax भी कर दिया, जाएगा बस यह जनरल बात बोल रखिया, चले, फिर regulation जो 15 है, यह omit कर दिया है, चीक, regulation 15 जो corporate governance का है, sub regulation 1A, explanation 4, has been omit, यह omit हो चुका है, हट चुका है, sub regulation 1B, 1C, has been insert, जो insert कर रखा है, यह हटा कर इसके जगा यह दे रखा है, चीक है, क्या दे रखा है, आचो, not standing anything contain the regulation, in case infrastructure वाला जो है, ठीक है, उनके provision, government norms जो यह है, shall be applicable, यह applicable होएंगे, not standing anything contain REIT, मतलब infrastructure हो गया, यह, हम जो यह chapter बट रहे है, यह chapter किसका है, LODR का, ठीक है, तो अगर यह लोग लिस्टेट है, तो इनके क्या बोल रहा है, notification के तुरू यह following amendments लेकर आए है, यह बोल रहा है, new definition दी है, किसके mainstream media की, mainstream media की important है, यहाँ पर definition mainstream media, include करता है, print electronic mode of the falling, जिसमें newspaper भी आ सकता है, news channel भी आ सकता है, content यह publish कर रहा है, publication, news, current affairs में वो भी cover हो जाएगा, newspaper, news channel, news, affairs, जो similar registered चीचों के वो सर, vacancy to be filled in the office of the compliance, obviously compliance officer भी बैटेगा, any vacancy in the office compliance officer, listed, not later than 3 महिने का time दे रहा है, that's it, not filled 3 महिने के अंदर, तो unless appointment of the law, जो बोलता है, चीक, चले, listed entity not fill such vacancy by appointing a person in the interim capacity, unless the appointment is made in accordance with the law, of the fresh appointment of such office, next, चल क्या रहा है, यह चीज़ नया add-on कर रखा है, यह important, अगर आप इन्हें appointment करते है, साफ साफ लिखा है, continuation of the director, serving on the board of director, listed company, subject to approval by the shoulder, general meeting में अप्रोल देंगे, once, every five years में एक बार देंगे, from the appointment or reappointment as the case में भी, continuation of the director, serving, हम पढ़ रहे हैं, कि director continue कर रहा है, साल में एक बार बस वो दे दे, without approved shoulder of the last five years, more than subject to approved shoulder in the first meeting held, जो भी उन्हें 31st मार्स 2024 दे रहा है, provided further requirements specified, not applicable to the, इन सब पे applicable नहीं होगा, the requirements specified, regulation not applicable, director appoint, person to order of the tribunal का है, तो नहीं होगा, requirements specified, not applicable, अगर director nominated by financial nominee director, तो पे नहीं लगया, कुछ नहीं लिस्दे रहा है, following regulation add-on किया है, vacancy to be filled, officer of the director, vacancy officer जो भी director है, please तीन महीने के अंदर आपकरना है, however listed company, non complaint, engine की है, expiration of the term of any director, resulting vacancy filled by the listed, not later than, search office to be vacated, जल्दी जल्दी बस seat खाली होती तो भरने का, फिर यह add-on किया है, vacancy to be filed, certain KMP, any vacancy, इन सब की जगह पे होता है, तो please तीन महीने, बच्चों वही तीन महीने, ट्राइकरो जल्दी, disclosure by cyber security branches के अगर बात करें, तो अगर कोई भी incident या breach or loss by data का document to be disclosed, तो quarterly report की बात हो लिया, disclosure in the event and the information, the omission of the event of the information, whose value, expected impact, exceeding, यहाँ जितने भी है, whichever is lower, ठीक है, sorry, exceed the lower of the falling, इससे ज्यादा नहीं, वापस, disclosure of the event information, अगर कोई भी omission, कोई भी information है, जो रह गई है, अगर इससे exceed होती है, पहले तो हम यह सारी limit का विचेवरी is lower, 2% of turnover, 2% of net, 5% of the average absolute profit, इसमें से whichever is less, उससे ज्यादा का आपका omission अगर होता है, in case the criteria specified, इससे ज्यादा होता है, तो भी आपकी against action, इन्होंनों का कि अगर यह सारी चीजे, यह criteria applicable नहीं है, in the event information में, being material of the opinion, board of director, listed entity, event information, अगर consideration, material, अब यहाँ पर यह कह रहा है कि भाही, जो यह limit है, इससे उपर जाते है, तो इतना disclosure of the event of the information, यह criteria हम देखेंगे नहीं, अगर चीजे material है, listed entity को first disclose करना है, stock exchange को और यह दे रहा है, इतने से जादा लिटने हो जाए, 30 minutes, 12 hours, 24 hours, अब देखेंगे यहाँ इन्होंने topics दे रखें, कि भाही हम इन इन topics ही बात करें, close of the meeting of the board of director, in which the decision related to the event, information of the taken, occurrence of the event, in case event, चीक है, तो अलगले event है, top 100 listed entity को क्या बोल दिया, और top कौन सी, 250, तो हमें 250 को ज्यादा ध्यान देना है, अगर किसे ही deny, clarify any report, even the information, mainstream media, mainstream media की बात हो रिया भाई, तुम्हें बताना ही पड़ेगा, ठीक है, which is not general in nature, which is indicate the rumors and all, इन सब की बात हो रिया, अगर possible हो सुके, as soon as reasonably, but not, 24 hours के अंतर आपको बता listed, provision regulation, जो भी every listed, disclose करना पड़ेगा, आपको, communication वागेरा सारी चीजे, disclose है, certain type of agreement बुल दिया, जैसे की all shoulder promoter, इन सब के साथ, जो agreement है, disclose है, इन अपड़ेगे विदिन two working days के अंदर, special right है, shoulder के पास, special right granted to the shoulder listed company, तो साब बुल दिया आपको, every five years, आपको special resolution पास करवाना पड़ नू लिया के listed company हो, तो उनका, 60 days from the end of the financial year, रभी 21 days from the date of listing, whichever is later, annual report तयार करने है किसको, thousand companies होगे, listed top जो होगी, इनको report करना है, चली, तो कुल मिलाकर, जो ये regulations है, इन regulations को आपको बस, जो important चीजे है, उनको consider करने कि ये top thousand company को क्या बोले, top hundred, top two twenty companies को क्या करे रहे है, ठीक, फ framework for the voluntary delisting of the non-convertible debt, preference, shares obligation, listed entity, such delisting, इसमें बुल रहे है, applicable होगी, अगर आप voluntary delisting करें, और listed non-convertible, या convertible redeeming, इन सब को, तो इसकी terms and condition, पहला, आपको इन principle approval लेनी पड़ेगी, notice देना पड़ेगा, stockation की हाँ, हम delist करने जा रहे है, not later in three days from the date of the Japan principle approval, बिले, approval from the holders or non-objection letter भी ले लो, debenture trustee से, fail हो गए, अगर delisting proposal में, non-received of the principal approval नहीं मिली, या फिर non-received of the required approval holders नहीं नहीं दी, non-received objection नहीं मिला, तो fail हो जाओगे, final application stock exchange के तो पांस दिन के अंदर, जब भी सारी approval मिलके की हाँ, हाँ, अब हम हो रहे है, delist, चिक है, चले, next क्या है, CVKLUDR, ये क्या बुलते हैं, comment to force, notification, listing of the subsequent issue, अब जैसे यासे नहीं नहीं आप shares लेकिया होगे, non-convertible debt securities, उन्हें भी list करना है, every listed company, जो भी लेकिया हैंगी, after 1st January 2004, सारी stock exchange, उसे भी list करना है, अगर unlisted है, made on this, outstanding, तो भी list करो, listed entry, proposed to be list, सब को list करना पढ़ेगा, listed entity, not required to list, इन securities को करने के ज non-convertible debt है, agreement को according, listed entity और multiple institution के साथ, non-convertible है, person to court या, tribunal वाला है, security issued by listed entity, जो regulation है, unencumbered है, listed entity, जो sub-regulation form है, अभी हमने देखा ये, disclose कर दिया है, रखा है, stock exchange को, चले, next, ये बोलता है, regulation 31, L.O.D.R. के बोलता है, कोई भी symbol, words, numerical, with effect from, this is heavy normative, ये हमाटा दिया है, उसके जगह पर ये substitute आ गया है, with effect from, चिक, ये कुछ ने उसका brief ही बस दे रखा है, with effect from, the date of age में भी specified, यहां भी chapter होता है, over, अब बाई- question की बात करो, तो ये already हम chapter, देखो, जिन बच्चों ने already मेरी classes बट रखी ये कर रखा है, तो काफी कुछ चीजे वहाँ पर cover हो गही है, तो उसे आपको फिर देखने की ज़ुरत नहीं है, जैसे buyback और पूरे से cover है, अब यहां पे इन्होंने बोल रखा है, definition, frequency trade की और से के बात हो रही है, जिकिए अपनी secretary practicing की बात हो रही है, अब definition, odd load हट चुका है, regulation 4 की बात करें, तो यहां पे उन्होंने जो maximum limit है, वो 25% दे रखी है, जिकिए, अब बहुत सारी चीज़ों में उन्होंने stand-alone or consolidation, यहांने पढ़ाते पढ़ाते, एंडी की जगा और का substitution आ चुक में से खतम करेंगे, तो 2025 में टोटल खतम होगा, तो 15% अभी उन्होंने बोला, फिर 10%, 5% धिरे-धिरे खतम, तो buyback from the open market through the stock action not be allowed with effect, मतला इसके बाद आपको open market, तो दो चीज़े खतम होगे, open market से धिरे-धिरे खतम करें, odd light पूर से खतम करें, तो open market में का एक बार से नहीं प्लिक अनॉंस्में, इलेक्ट्रोनिक मोड की बाहत होगे, stock exchange, तुरंत, format disseminate public announcement to the public, copy of the public announcement, placed on the respective website of the stock exchange, company required, file करना पड़ेगा, दो दिन के अंदर, record date, letter of the offer, buyback through tender offer, no draft letter, आप तको यह पूरी रिपीट करने, public announcement, अगर इसमें आपको detail में पढ़ना है, बच्चों यह अगर आपको इसमें डिटेल देखना है, तो आप मेरी वो proper detail वाली classes देखे, public announcement disclose करेगा, dispatch letter offer, date of opening of the not later than the four working days, चीक है, प्रोर अमेर्मेर्मेर्में रिक्वार्मेंट, five working days जा करता था, buyback, five working days, फिर से company shall complete the verification, company exchange is destroy करेगा, वोई 15 days का ध्यान रखना है, company furnished certificate and all, provision relating odd load, यह अब खतम, buyback from the open market की बाद की जाए, तो धीरे धीरे, इन्होंने का, company shall ensure 75% of the end mark, buyback is utilized by backing shares, other space way, minimum utilization जो आपका amount end mark, 50% to 75% होना चे, minimum 40% of the amount end mark, जो buyback is space way in the resolution of the border director special, okay, for the purpose of buyback, through stock exchange, separate window alux से करवाँ, company simultaneously public announcement करेगी, stock exchange, जो फोई दिसेंट ये बाद पप्लिक तक पाच्चाओ, copy जो public announcement की website में डाल दो, buyback through stock exchange, subject to restriction placement, चले, opening of the offer of the stock exchange, the following amendment, अब ये 6 महीने 66-22 working, buyback जो open वाला है, not later than 4 working days, from the date, लेकिन shell close, अब ये अलगलग time के लिए, जो हमने उपर पड़ा था ना, 15-10-5, जो हमने पड़ा था, 15-10-5, उसी को बोल रहा है कि 15% की बाद ये वेदिन 6 मन buyback period, 66 working days, उसके लिए 22 working days, उसके लिए 22 working days, देखो ये क्या लिखा है, 2000, 23 की बात हो रही है, ठीक है, on and before, वहां से 6 महीने, ठीक है, ये अलगलग years की working days दे रखी है, ठीक, चले, buyback through the open building, वापस से क्या रही हूं, ये सारी चीज़ अगर आपको detailing पढ़ने हैं तो बच्चो classes में चाओ, क्योंकि वो detailed है, ठीक, अब ये amendment है, short में से समझना है, इसको हम बहुत जाद है, इसके detail कहरा है नहीं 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 जा सकते, buyback through book building, following amendments, तो company में buyback, it share, ठीक, through book building process, तो उन्होंने का disclosures देने पढ़ेंगे, company have authorized special resolution, board of director का disclosures, public announcement, book building process, comments 7, public announcement shall contain details, ये बस ये रख है, ठीक, चलिए, अब आते है, final mutual fund में, mutual fund में रूने क्या पूल रखा है, नहीं नहीं definition add-on कर रखिया, नहीं definition क्या है, लिक्विड नेटवर्थ, लिक्विड नेटवर्थ मींस, नेटवर्थ, देपलोई, लिक्विड असेट, लिक्विड नेटवर्थ, सारी लिक्विड फॉर्म की बात हो रही है, और एंकमबर्ड की ओर है, जैसे cash, include cash, money market, government security, ये सारी चीजहे लिक्विड नहीं तो ये definition य याद रखना, NAV की definition दे रखी है, net asset value means the value of the computer in the manner provided, check provide, definition दे ने प्रवाइड, regulation 7 eligibility criteria देता है mutual fund के registration की, अब यहाँ पर क्या दे रखा है, आजाओ, जिसका soundtrack record अच्छा होना चाहिए, general reputation अच्छा होना चाहिए, soundtrack record से मतलब केरों थे business पिछले 5 साल, net worth आपका 5 साल, ensure the positive, ये सा ठीक है, net profit providing depreciation, जो tax है, each of the immediate preceding, आपका soundtrack record मतलब ये सारी चाहिए अच्छा होना चाहिए, average net profit आपका अच्छा होना चाहिए, last 5 years का, at least 10 crore, if requirement specified expression is not fulfilled, the sponsor shell, check, educate, must capitalized asset management company, net worth दे दे अपना, ensure the initial equivalent, दे दे चाहिए, if the requirement specified under the explanation not fulfilled, the sponsor shell educatly capitalized करे अपने asset management company को, such that जो उसका net worth है, asset का management, not be less than, कितना नहीं अच्छा है, 150 crore से कम नहीं, ये भी ensure करे साथ में, जो initial shielding equivalent to capital contribution to the asset management company, to excel not less than, कितना 150 crore is lock-in for the period of 5 years, then a point, experience personnel, ये सारे दे रखे है, ये सारे परसनल, ensure the acquisition of existing asset management company, sponsor चले है, minimum positive liquid तो होना चाहिए, कम से कम, ठीक है, ensure acquisition of stake existing asset management company, at least 150 crore shall be locked for the 5 years, ensure the other condition, private equity fund या pool investment, pool investment fund may also permit to sponsor mature fund subject to condition, following regulation और insert किया है, इन लोगाने, क्या sponsor permit करेगा, disassociate from the asset management company, event of the sponsor, disassociation itself, event of the disassociation of the sponsor from the asset management company, हम पढ़ रहे है, norms of shareholding and governance, हमने जो norm shareholding यह सब पढ़ा है, तो इसमें यह सारी चीजे add-on कर रखिया, यह add-on कर रखिया, यह already book में हमने अपने regular class में cover कर रखा, event of the sponsor, disassociation 10% कम जादे नहीं, assignment management company, fail to fulfill condition above, disassociation sponsor, तो shall subject to such condition, regulation 16 बोलता है, appoint करेंगे trustee, appoint जो trustee का mutual fund में, chairperson of the board of director trustee company independent होना चाहिए, provided trustee company already appoint trustee mutual fund shall be comply with his, सब regulation within the period specified time to time, regulation 31 का यह क्या बोलता है, principle approval from the recognized locations लेना पड़ेगा, 31 का भी बोलता है, listing agreement, substitute of the following, यह substitute है, before listing the unit of the mutual fund, asset management company, mutual fund shall execute a agreement with the stock, बच्चों, तो को कहने के लिए तो मैंने सारी चीज़े बढ़ा दी है, क्योंकि इतनी सारी चीज़ा है, लेकिन अगर मेरा recommendation पूछोगे, important पूछोगे, तो very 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 important, पूरा अगर important हो तो सब से थाधा important क्या है, मैं आपको बता दू, जितनी definition add-on विये है, जैसे liquid net worth, यह, norms of, यह important, मैं इसमें से आपको important important चीज़े बस बता देतू, और, यह सारी चीज़े important है, यह जो days है, यह हो गया, मैं pink color से highlight को रहे है, अगर आपको समय नहीं आपड़ने का हो, तो सारी important चीज़े आप cover कर सकते है, यह जो pink color से highlight किया, then, और क्या होएगा, तो को पूरा पढ़ लोगे तो बहुत ही अच्छा, एक one reading अच्छे से थंडे टेमाग से करने का, यह, mainstream media की definition, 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 यह, mainstream media का, जो इसके, इसकी बात करता है, अच्छे, exemption की, जो, तो important मैंने mark कर दिये, तो यहां पर हमारा पूरा अमेंडमेंट होता है और अमेंडमेंट की पीडिएफ है यह आपको डिस्क्रिप्शन में बिल चाहेगे